हेलो बच्चों, आज हम इस वीडियो में क्लास टेंथ के साइंस का chapter 13 magnetic effect of electric current का मस्ट डू मॉड्यूल करेंगे। बच्चों, ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर का जो मस्ट डू मॉड्यूल पार्ट है, जो एग्जाम में लास्ट पॉइंट पर रिवीजन के लिए बहुत ज़रूरी है, वो ये वीडियो कंटेन करती है। इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक हैं वो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लीजिए और अपने टाइम, अपने ज़रूरत के हिसाब से टाइम कोड का इस्तेमाल करते हुए उन टॉपिक्स को रिवाइज़ कर लीजिए। लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्हें भी आप देख लीजिए। बच्चों, Mark Academy पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस चैप्टर का रिवीजन। सबसे पहले बच्चों हमारे पास में है magnet, क्योंकि magnet क्या होता है ये हम बहुत पहले से जानते हैं, तो उन्हीं की छोटी-छोटी प्रॉपर्टीज़ को हमें यहाँ पर रिवाइज करना है। जैसे magnet क्या होता है, अब magnet वो सब्सटेंस होता है जो मैग्नेटिक मटेरियल को, जैसे आयरन जैसे सब्सटेंस को अट्रैक्ट करता है, वही magnet है। Magnet में दो पोल होते हैं। ये जो, अ, आगे अगला टॉपिक है, compass क्या है। compass क्या है? compass भी एक magnet की तरह ही है, जब उसके दो पोल होते हैं और एक पोल जो नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ इंडिकेट करता है उसे हम north pole कहते हैं, और दूसरा पोल जो साउथ डायरेक्शन की तरफ इंडिकेट करता है उसे हम southpole कहते हैं। तो यहाँ पर कम-, magnet क्या है, compass क्या है, छोटी-छोटी सी बातें हैं। और हमें ये भी मालूम है कि magnet के जो सेम पोल होते हैं, अगर उनको हम पास-पास लाते हैं तो उनमें रिपल्सन होता है, और डिफरेंट पोल्स अगर लाते हैं पास-पास तो उनमें अट्रैक्शन होता है। That means like, uh, pole repel and unlike pole attract each other. तो ये बहुत छोटी-छोटी सी बातें हैं जो इस, uh, स्लाइड में हमने आपको बताई है। बच्चों, इससे आगे हमारे पास टॉपिक है magnetic field. अब अगर magnet है तो magnetic field भी होगा। एक्चुअल में क्या है बच्चों, जब किसी conductor से करंट पास होता है तो उसके चारों ओर भी magnetic field डेवलप हो जाता है। जो इस चैप्टर में हमने, अ, अ, करंट के तीन इफेक्ट देखे हैं अब तक। क्लास एट्थ में देखा था हमने chemical effect of electric current, class eighth या सेवन्थ में। Heating effect of electric current आपने एट्थ में देखा था और यहाँ टेंथ में भी देख रहे हैं, अ, जो आपने चैप्टर ट्वेल्व में देखा था इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में। अब ये थर्टीन में हम मैग्नेटिक इफेक्ट की बात कर रहे हैं कि करंट का एक मैग्नेटिक इफेक्ट भी होता है, उसका यहाँ पर हमें डिस्कशन कर रहे हैं। तो सबसे पहले magnetic field. तो magnetic field क्या है? किसी भी magnet के अराउंड वो रीजन जहाँ पे उसकी मैग्नेटिक स्ट्रेंथ को, मैग्नेटिक इफेक्ट को एक्सपीरियंस किया जा सकता है, उसे हम magnetic field कहते हैं।
The region around a magnet in which the force of magnet can be detected is called magnetic field. इसका S I unit टेस्ला है। और magnetic field की डायरेक्शन क्या होती है बच्चों? डायरेक्शन के लिए आपने टेक्स्ट बुक में बहुत सारी एक्टिविटीज़ पढ़ी हैं। हम compass निडल को यूज़ करते हैं और compass निडल की जो north pole है जिस ओर इंडिकेट करती है हम उसे magnetic field की डायरेक्शन मानते हैं। और magnetic field जो है बच्चों वो जो है, आ, magnetic field को हम magnetic field lines के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना। तो मैं direction of magnetic field क्या होता है? जिस तरफ compass नीडल का नॉर्थ एंड इंडिकेट करे वो magnetic field की डायरेक्शन है। और magnetic field को magnetic field lines द्वारा हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे भी कुछ। तो बच्चों अब हमारे पास में क्या है, property of magnetic field lines. Magnetic field को हम रिप्रेजेंट करते हैं magnetic field lines की हेल्प से। तो अब magnetic field lines की कुछ प्रॉपर्टीज भी है जिन्हें हमें यहाँ समझना है। सबसे पहले जैसे अगर हम bar magnet की बात करते हैं तो bar magnet के बाहर जो magnetic field होता है वो उसकी जो फील्ड लाइंस होती हैं वो नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती है, ठीक है ना। Outside a magnet the magnetic field lines are directed from north pole of magnet toward south pole. पहला पॉइंट हो गया। अंदर magnet के अंदर उनकी डायरेक्शन होती है साउथ से north. Inside a magnet field lines are directed from south pole to north pole. और इस तरह से ये बना देती है क्लोज्ड कर्व, ठीक है ना। Magnetic field lines क्या बना देती हैं? Closed curve. अभी हम आपको शायद नेक्स्ट स्लाइड में ये दिखाई दे रहा है, ये देखो यहाँ नॉर्थ से बाहर निकल रही है और ये साउथ से मर्ज कर रही है और इस तरह से क्लोज्ड कर्व बन रहा है। ये फिगर भी ड्रॉ करना है, हमें आना चाहिए बच्चों, एग्जाम में एक मार्क्स में पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर magnetic field lines के बारे में हम समझ रहे हैं, क्लोज कर्व बनाते हैं। आगे लिखा हुआ है no two magnetic field lines intersect each other. दो magnetic field lines intersect कभी नहीं करती हैं। Magnetic field is stronger in the region where the field lines are crowded. और जहां पर फील्ड लाइंस पास पास होती हैं वहां पर magnetic field स्ट्रांग होता है। मतलब अगर magnetic field lines पास पास है यानी क्राउडेड है, that means it is showing strong magnetic field. बच्चों इसके अलावा यहाँ ये समझाया हुआ है, रेड कलर में ये लिखा हुआ है जो कि दो magnetic field lines आपस में इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, क्योंकि अगर वो किसी पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी तो इसका मतलब है उस पॉइंट पे magnetic field दो डायरेक्शन में है, compass निडल एक ही बार में दो डायरेक्शन में शो करना चाहिए, जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो no two magnetic fields can ever intersect each other, if they do then it would mean that at the point of intersection there are two direction of magnetic field which is not possible.
तो ये पॉसिबल नहीं है कि एक दो magnetic field lines intersect करें और एक ही पॉइंट पे magnetic field दो दो डायरेक्शन में हो। आप सोचिए ना, compass नीडल से हम magnetic field की डायरेक्शन मालूम करते हैं तो वो एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन में कैसे शो करेगा एक ही बार में, है ना। अगर ये पेन है तो या ये तो या इधर इंडिकेट करेगा या इधर करेगा या इधर, एक बार में तो एक ही तरफ इंडिकेट करेगा ना। तो अब इसके दो फाड़ थोड़ा ना हो जाएंगे, दो माउथ थोड़ा ना हो जाएंगे इंडिकेट करने के लिए। खैर हम समझ लेते हैं इसको फिगर से। यहाँ पर ये bar magnet है, ये इसका southpole है और ये north pole है। तो ये magnetic field lines नॉर्थ से इमर्ज कर रही हैं और ये देखिए क्लोज कर्व बनाते हुए साउथ से मर्ज हो जाती है। इस तरह से जो प्रॉपर्टी हमने पीछे पढ़ी है वो सारी प्रॉपर्टीज magnetic field lines में शो हो रही है। क्या कि magnetic field लाइन नॉर्थ से इमर्ज करती हैं, साउथ में मर्ज जाती है। magnet के बाहर इनका डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ है और magnet के अंदर साउथ से नॉर्थ है। और ये पोल्स पे क्राउडेड होती है, इसलिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा मैग्नेटिक स्ट्रेंथ होती है पोल्स पर इसके। और ये जो है क्लोज कर्व बनाती हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं। तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ इस फिगर में क्लियर हो रहा है, तो आप इसे ड्रॉ करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा बच्चों। चलिए बच्चों अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास में है ये स्ट्रेट conductor है, पहले इधर पढ़ लेते हैं, चलिए फिगर से समझ लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास स्ट्रेट conductor है, लेट मी साइड हो जाता हूँ मैं, दोनों चीज़ें एक साथ चलेंगी तो ठीक रहेगा। ये स्ट्रेट conductor है बच्चों, ये रेड कलर में जो दिखाया है ये स्ट्रेट conductor है जिसमें करंट पास हो रहा है ऊपर की तरफ। तो यहाँ टॉपिक है कि ये जो magnetic field around a current carrying straight conductor में कैसा होता है। तो यहाँ magnetic field, ये स्ट्रे-, ये स्ट्रेट conductor हो गया, इसमें से ये करंट पास हो रहा है ऊपर की तरफ। तो इसमें magnetic field की जो लाइनें हैं ये एक क्लोज कर्व बना रही हैं, आप इस फिगर से भी देख सकते हैं। ये जो व्हाइट कलर के लाइंस हैं ये क्लोज कर्व है और एरो जो दिखा रहा है वो उनके डायरेक्शन को दिखा रहा है रेड कलर में। तो इसको जानने के लिए हमारे पास राइट हैंड थंब रूल होता है बच्चों। देखिए इस तरह से हमें होल्ड करना होता है, ये वायर है सपोज करो, और ये थंब जो होना चाहिए करंट की डायरेक्शन में होना चाहिए। तो रैपिंग ऑफ फिंगर जो होता है वो magnetic field की डायरेक्शन को बताता है। देखिए बिल्कुल एज्यूम करें अगर हम इस पेन को इस, इसकी डायरेक्शन में, तो ये इस तरह की magnetic field है जो यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रही है, यानी इस तरफ से बाहर आ रही है, अंदर से बाहर की तरफ आ रही है magnetic field lines like this one, बाहर की तरफ आ रही है, इसलिए इसे ना हमें लगता है कि ये रेड कर देना चाहिए, ये अंदर से ऐसे आ रही है, ठीक है। तो ये आपका magnetic field lines हो गया around a straight conductor. The strength of, अब यहाँ पे कुछ बातें बताई हुई हैं कि ये स्ट्रेंथ यानी magnetic field जो ये हम देख रहे हैं, ये इसकी स्ट्रेंथ भी अगर हम इस वायर से दूर जाएंगे और compass नीडल को दूर रखेंगे तो उसका इफेक्ट कम होगा, स्ट्रेंथ कम होगा। और अगर हम पास रखेंगे तो compass नीडल में ज़्यादा डिफ्लेक्शन होगा, एक बात। और दूसरी बात, अगर हम करंट बढ़ा देते हैं तब भी डिफ्लेक्शन बढ़ जाता है, magnetic field की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है। तो यहाँ ये दो बातें लिखी हुई हैं, strength of magnetic field produced decreases with the increase in distance from the current carrying conductor, first thing.
यानी अगर इससे हम डिस्टेंस को बढ़ाएंगे तो उस पर जो असर होगा compass नीडल पे magnetic field का वो कम हो जाएगा। दूसरा, strength of magnetic field increases on increasing the current flowing in the conductor. इसके अंदर अगर करंट को बढ़ा देंगे तो उससे बनने वाला magnetic field भी बढ़ जाएगा। ये यहाँ पर दूसरा पॉइंट हमें समझा रहा है बच्चों। तो ये हमारे पास था। नाउ वी हैव, ये circular loop है। Now we have magnetic field around the current carrying circular loop. तो करंट कैरिंग circular loop में जो magnetic field होता है उसका पैटर्न यहाँ पर हमारे पास दो पिक्चर है, उनसे हम समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे भी हमें फ्लेमिंग का thumb rule, right hand thumb rule ही अप्लाई करना होता है डायरेक्शन जानने के लिए। तो ये पहले magnetic field देखने से पहले ये पढ़ लेते हैं कि बच्चों यहाँ पर अमाउंट ऑफ करंट है, ये जो magnetic field है वो डिपेंड करता है दो बातों पर। अगर करंट बढ़ा दे, पिछले वाले टॉपिक में भी हमने यही देखा था, अगर करंट बढ़ा देते हैं तो magnetic field की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, और ये नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देते हैं, ये जो सर्कुलर टर्न है अगर ये बढ़ा देते हैं या रेडियस चेंज करते हैं, रेडियस कम कर देते हैं और नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पे ही magnetic field की स्ट्रेंथ फिर से बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर मैं ये जो circular loop है दिस वन, तो ये, ये देखिए एक सर्किट डायग्राम दिया हुआ है, सर्किट डायग्राम से करंट एंटर कर रहा है इस कॉइल में, करंट की डायरेक्शन ये है नीचे से ऊपर, यहाँ पर भी यही है, करंट की डायरेक्शन ये जा रही है इस तरह से। तो इसमें जो magnetic field lines बन रही हैं, मतलब जो इसके सर्कुलर कॉइल के अराउंड जो magnetic field है उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। ये तो दो बातें हमें मालूम होना ही चाहिए कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाएंगे तो magnetic field की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, करंट बढ़ाएंगे तो magnetic field की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। बट ये किस तरह से बिहेव करता है ये और देख लेते हैं। देखो यहाँ पे ये जो circular loop है ये प्लस का साइन बता रहा है करंट की डायरेक्शन, ठीक है, और यहाँ डाउनवर्ड है माइनस की तरफ, करंट प्लस से माइनस की तरफ फ्लो करता है, ठीक है। अगर हम फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल लगाते हैं, थंब रूल, ये थंब रूल लगाते हैं जब हम, तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये नीचे से एरो ऊपर की तरफ आना चाहिए इस तरह से, ठीक है ना, क्योंकि करंट की डायरेक्शन यहाँ पर जो है इस पॉइंट पर तो करंट की डायरेक्शन जो है ये है, तो हम थंब इधर की तरफ इंडिकेट करेंगे। तो आप ना ये जो डबल लाइन मैंने ड्रॉ की है इसका मतलब है कि magnetic field नीचे से जा रही है और ये ऊपर से आ रही है, लाइक दिस। तो ये आप magnetic field lines ड्रॉ कर देंगे। फिर जब करंट इस वाले एंड पर आएगा, इस वाले एंड पे करंट की डायरेक्शन ये है, तो यहां पर देखो अब ये ऐसे है, इस तरह से है, तो यहां इसलिए नीचे से ये निकालते हुए इसे बाहर लेकर आ रहे हैं। तो इसके बारे में ये जो magnetic field है ये ड्रॉ करना तो आपको आना चाहिए, लेकिन दो बातें हमें या तीन बातें हमें साफ साफ समझनी है।
Circular loop के अंदर जो magnetic field lines है उन सब की डायरेक्शन सेम है, आप देख पा रहे होंगे साउथ से नॉर्थ है, ठीक है। और circular loop के बाहर ये वाले तीन तीन लाइनें आप देख पा रहे होंगे, ऊपर पे भी तीन लाइनें देख पा रहे होंगे, इनकी डायरेक्शन अपोजिट है पर दोनों बाहर सेम है, ठीक है। यानी magnet circular loop के अंदर magnetic field lines की डायरेक्शन सेम है, circular loop के बाहर भी magnetic field lines की डायरेक्शन आपस में, चाहे नीचे वाला एंड हो या ऊपर वाला एंड, सेम है। ये दो बातें हो गई। तीसरी बात, circular loop के बीच में जो magnetic field lines है वो एक स्ट्रेट लाइन अपीयर होती है, मतलब इसका क्लोज कर्व इतना बड़ा हो जाता है कि उसके अंदर यहाँ से लेकर यहाँ तक जो magnetic field लाइन है वो एक स्ट्रेट लाइन की तरह अपीयर होती है, लगती है, दिखाई देती है, ठीक है। ये तीन बातें हैं। तो ये magnetic field lines draw करना आना चाहिए बच्चों आपको, इसकी प्रैक्टिस करनी है आपको। आराम से यहाँ पे वीडियो को पॉज करके प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद फिर हम नेक्स्ट टॉपिक की देखते हैं। यहाँ जब magnetic field lines आपको डायरेक्शन बतानी हो, मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। ये जो डबल लाइन ड्रॉ करी है, इससे ये पता चल कर बताने के लिए आपको कि ये वाली लाइनें नीचे से जा रही हैं और ये लाइनें ऊपर से आ रही हैं। यहाँ भी ये नीचे से जा रही है और ये ऊपर से जा रही है। जहाँ पे कट कर रही है, क्रॉस ओवर हो रही है, वो ऊपर दिखाई देंगे रेड कलर। जहाँ नीचे जा रही है वो वो यहाँ पे कटता हुआ दिखता दिख रहा है आपको रेड लाइन, इसका मतलब वो नीचे से जा रही है, ठीक है। तो ये था circular loop में magnetic field किस तरह से होता है और किन किन बातों पर डिपेंड करता है। Now we have solenoid. So magnetic field due to current in a solenoid. तो सबसे पहले solenoid होता क्या है बच्चों, ये देखिए आप, ये circular turns, a coil of many circular turns है ना, इन शेप ऑफ सिलेंडर। देखो ये ऑफ इंसुलेटेड कॉपर वायर है ना, कॉपर के वायर जो इंसुलेटेड है और बहुत सारे टर्न से एक सर्कुलर टर्न से एक सिलेंड्रिकल शेप बन रहा है, वो solenoid होता है, ठीक है ना। A coil with many circular close turns of insulated copper wire is solenoid. अब यहां पर ये जो solenoid के अंदर magnetic field डेवलप हो रहा है, इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में गौर करिए। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं one end of solenoid behave like north pole. देखो ये वाला north pole हो जाएगा, ये वाला, और ये southpole जैसा एक्ट करेगा। तो बिल्कुल ये bar magnet जैसा लग रहा है, क्योंकि देखो यहाँ पर magnetic field lines इस तरह से निकल रही है और ये साउथ में मर्ज हो रही है। bar magnet में भी हमने ऐसा ही देखा था। तो ये solenoid में भी magnetic field lines बिल्कुल bar magnet जैसा ही होता है। इसकी ए, इसके इसके बारे में कुछ एक विशेष क्वेश्चन आता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। important question की लिस्ट में भी दिया हुआ है कि मैग्नेटिक ये solenoid के का एप्लीकेशन क्या है और इसमें कहाँ पर magnetic field स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा होता है और यूनिफॉर्म होता है। तो bar magnet solenoid के अंदर ये जो पैरेलल magnetic field lines है ना बच्चों, ये स्ट्रॉन्ग magnetic field बनाती है और यूनिफॉर्म magnetic field बनाती है। स्ट्रॉन्ग एंड यूनिफॉर्म यानी एक इस ज़्यादा अच्छा सा magnetic field और एक जैस एक समान magnetic field बनाती है। इसीलिए इसका इस्तेमाल जो है ना मैग्नेटाइक इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने के लिए होता है। तो ये solenoid है आपके पास, ये डिफाइन है solenoid की, आ, coil with many circular close turns of insulated copper wire is solenoid. इसका एक एंड north pole की तरह एक्ट करता है, एक एंड southpole की तरह एक्ट करता है, और इसके चारों ओर जब करंट फ्लो करता है, देखो यहाँ से करंट जा रहा है बैटरी से, ठीक है ना, तो जो इसके चारों ओर magnetic field बनता है वो डिपे-, वो एक तरह से बिल्कुल bar magnet जैसा ही उसका मैग्नेटिक लाइंस का पैटर्न होता है, magnetic field lines का पैटर्न जो है वो bar magnet के जैसा ही होता है, ठीक है। ये ड्रॉ करना आना चाहिए। एप्लीकेशन मैंने आपको बता दिया, इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने में इस्तेमाल होता है। इसके अंदर क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिस्ट में आप जाएंगे तो वहाँ पे क्वेश्चन है कि वो magnetic field लाइन कहाँ पे पैरेलल होती है, यूनिफॉर्म होती है, तो वो इस, अ, solenoid के अंदर होती है, यूनिफॉर्म और स्ट्रॉन्ग magnetic field बनता है। नाउ वी हैव कैसे हम इसमें इंक्रीज कर सकते हैं, बहुत सिंपल सी बात है, आप टर्न्स को बढ़ा दीजिए या करंट को बढ़ा दीजिए। Two ways to increase the strength of magnetic field of a solenoid. Solenoid की magnetic field की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के दो मेथड है, increasing the amount of current या increase the number of turns. दोनों चीजें बढ़ा दीजिए या, या दोनों में से अगर एक भी बढ़ाएंगे तब भी बढ़ जाएगा magnetic field का स्ट्रेंथ बच्चों। Now we have Fleming's left hand rule. Fleming का लेफ्ट हैंड रूल क्या है? This is my left hand, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर आप इसे रीड कर सकते हैं, मैं आपको कैमरे के सामने समझाता हूँ। देखिए फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल कहाँ यूज होता है? मोटर में यूज होता है, जहां पर हमें ये मालूम करना है कि फोर्स लगने वाला डायरेक्शन क्या है। तो यहाँ तीन बात, तीन फिंगर है हमारी, इसे हम फोर फिंगर कह रहे हैं, इंडेक्स फिंगर कह रहे हैं, ठीक है, और इसे आप मिडिल फिंगर कहेंगे, और ये थंब तो है ही, ठीक है ना। तो इन तीनों को एक दूसरे के परपेंडिकुलर इस तरह से रखना है बच्चों, देखिए, ठीक है ना। यहाँ पर ये आप रीड कर सकते हैं, पॉज करके मैं साइड में समझा देता हूँ। तो ये जो हमारा इंडेक्स फिंगर है या फोर फिंगर जिसे हम कह रहे हैं, ये magnetic field की डायरेक्शन को शो करता है ऑलवेज, ठीक है। तो ये फोर फिंगर क्या शो करता है? पहले तो हम इन तीनों को स्ट्रेच करेंगे कि एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो, फर्स्ट पॉइंट है इसमें लिखा हुआ। फिर ये जो फोर फिंगर है ये magnetic field की डायरेक्शन को दिखाता है, मिडिल फिंगर करंट की डायरेक्शन को दिखाता है, देन उस conductor पे जो फोर्स लगेगा वो थंब बताएगा कि थंब की डायरेक्शन जो होगी वो फोर्स की डायरेक्शन होगी। Then thumb gives the direction of force, ठीक है ना। इस तरह से आप देख लीजिए, तीनों डायरेक्शन, तीनों फिंगर जो है ना एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए, उसके बाद ये डेफिनेशन बनती है प्रॉपर तरीके से, ठीक है। तो ये इस तरह से फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है, आपने यहाँ पढ़ भी लिया होगा। Stretch the thumb, fore finger, middle finger of right hand, of right hand, oh sorry it is, uh, mistake here, of left hand होना चाहिए।
क्योंकि लेफ्ट, अ, जो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल है वो लेफ्ट हैंड के लिए है और उसमें हम फोर्स मालूम करते हैं। Stretch the thumb, forefinger and middle finger of left hand so that they are perpendicular each other. If the forefinger indicate the direction of magnetic field, middle finger indicate the direction of current, then the thumb will point the direction of force acting on conductor. देखो, जब कोई भी conductor किसी magnetic field में एंटर करता है, आपके टेक्स्ट बुक में एक एक्टिविटी है हॉर्सशू magnet वाली, उसी में बताया हुआ है कि हॉर्सशू magnet के अंदर जब एक conductor होता है ना तो उस पर एक फोर्स लगता है, तो उस फोर्स की डायरेक्शन को कैसे मालूम करेंगे, ये फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल बताता है बच्चों। ठीक है, तो मैंने समझा दिया है आपको, तो अपने फिंगर से भी दिखा दिया है। तो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल होना चाहिए। फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल भी बिल्कुल ऐसा ही है, ये मेरा राइट हैंड है, ठीक है। अब यहाँ पर भी ये तीनों फिंगर है, यही तीनों फिंगर। देखो राइट हैंड रूल का इस्तेमाल करते हैं हम magnet, जो करंट डेवलप होता है यानी जनरेटर में और ट्रांसफार्मर में करंट जो डेवलप होता है उसकी डायरेक्शन मालूम करने के लिए, ठीक है ना। तो magnet लेफ्ट हैंड रूल का इस्तेमाल करते हैं फोर्स की डायरेक्शन को मालूम करने के लिए, और राइट हैंड रूल का इस्तेमाल करते हैं करंट की डायरेक्शन को मालूम करने के लिए। तो यहाँ पर भी हमारे पास ये तीनों, अ, फिंगर है, यहाँ साइड में बताता हूँ, आप वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हैं। ये हमारे पास फोर फिंगर है और ये थंब है और ये मिडिल फिंगर है। जब हम इन तीनों को इस तरह से स्ट्रेच करें कि ये तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हों, और जो ये मिडिल, अ, फोर फिंगर है, इंडेक्स फिंगर, ये magnetic field की डायरेक्शन बताती हो, और ये थंब जो है डा-, कर-, अ, फोर्स की डायरेक्शन अगर बताए, क्योंकि जनरेटर में हम बाहर से फोर्स अप्लाई करते हैं ना, पानी का गिरने वाला फोर्स या स्टीम का फोर्स, कहीं का फोर्स लगाते जरूर है। Then the जो उसमें करंट इंड्यूस होगा that will be given by middle finger, ठीक है ना। Current induced in the circuit will be given by middle finger. तो यह फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल है बच्चों। एक बार दोबारा से रीड कर लीजिए। Stretch the thumb, forefinger and middle finger of right hand so that they are perpendicular to each other, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने चाहिए। If the forefinger indicate the direction of magnetic field, this one, thumb shows the di-, direction of force, motion of conductor, this one, then middle finger shows the direction of induced current. ठीक है, इज इट क्लियर नाउ? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं बच्चों। ये मस्ट डू मॉड्यूल हम कर रहे हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें नहीं आई हैं जो हम चैप्टर की पूरी कॉन्सेप्ट वीडियो में या टेक्स्ट बुक में रीड करते हैं। तो ये एग्जाम के लिए मस्ट डू मॉड्यूल है जो करना बहुत ज़रूरी है। पूरा चैप्टर कवर नहीं होता, क्या क्या कवर होता है आप वीडियो में डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Now we have electromagnetic induction. Electromagnetic induction क्या है बच्चों? आपकी बुक में बहुत सारी एक्टि-, अ, दो तीन दो एक्टिविटी हैं। पता है क्या है, अगर किसी magnetic field के अंदर कोई conductor एंटर करता है और बाहर आता है, यानी अगर किसी conductor के अराउंड magnetic field चेंज होता है तो conductor के अंदर करंट इंड्यूस हो जाता है, उस इवेंट को, उस फिनोमिना को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कहते हैं। यानी करंट खुद से इंड्यूस हो जाता है। हाँ, करंट magnetic field जब चेंज होता है उस conductor के अराउंड तब, तो यहाँ पे वही डेफिनेशन लिखी हुई है, the phenomena of production of induced current in a coil in a region where the magnetic field changes with time. यानी magnetic field अगर conductor के अराउंड चेंज हो रहा है तो उसमें करंट इंड्यूस हो जाता है। जैसे आपकी बुक में एक कॉइल लगा रखा है, कॉइल बनाकर उसमें एक Galvanometer सेट कर रखा है और उस कॉइल के पास में bar magnet लेकर आते हैं, हटाते हैं, लेकर आते हैं, हटाते हैं। तो जब लेकर आते हैं पास में, आप अपने टेक्स्ट बुक को देख सकते हैं, बार में इस तरह का है, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूँ। जैसे ये आपका कॉइल हो गया, इसमें ये Galvanometer लगा दिया, ठीक है, और ये bar magnet है। तो ये bar magnet जब इसके पास में लाएंगे और इसे दूर ले जाएंगे तो यहाँ पे Galvanometer की सुई में डिफ्लेक्शन नजर आएगा उसके निडल में। ये बताता है कि इसमें करंट इंड्यूस हुआ है। तो ये आपकी एक्टिविटी आपकी बुक में ही दी हुई है, इस तरह की एक्टिविटी। पास में लाएंगे, दूर ले जाएंगे, पास में लाएंगे और दूर ले जाएंगे तो करंट डेवलप होता है। इसी फिनोमिनन को, इसी इवेंट को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। और जिस डिवाइस में इस्तेमाल होता है जनरेटर और ट्रांसफार्मर है, जिसमें करंट इंड्यूस होता है बच्चों। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। Now we have motor, electric motor. देखो मोटर करता क्या है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अभी मेरे सामने यहाँ फैन है, मैंने इसे ऑफ कर रखा है, आवाज़ ना आए इसीलिए। तो यहाँ पर इस मोटर में क्या होता है, इस मोटर में ये जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है उसे मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, ठीक है ना। An electric motor is device which convert electrical energy into mechanical energy. अब principle of working क्या है बच्चों, इसका वर्किंग आपके एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के हॉर्सशू magnet वाली एक्टिविटी से ही है। वहां पे आपने देखा था हॉर्सशू magnet के अंदर एक conductor जब जाता है या होता है और उसमें जब करंट फ्लो करता है तो देखो ये जो conductor जिसके अंदर करंट फ्लो करेगा वो भी मैग्नेटिक हो जाएगा, और हॉर्सशू magnet ऑलरेडी एक magnet है, स्ट्रॉन्ग magnet है, तो वो, वो दोनों एक दूसरे को कहीं, कहीं या तो अट्रैक्ट करेंगे या रिपेल करेंगे। तो इसका मतलब फोर्स तो लगना ही लगना है। तो यही है principle of working of an electric motor, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है a current carrying conductor when placed in a magnetic field experience a force if the direction of the field and the direction of current are mutually perpendicular to each other. भाई ये तो फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल में हमने तीनों चीजें परपेंडिकुलर किया ही था। तो अगर direction of current और ये magnetic field अगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर है तो जो फोर्स लगता है वो भी इन दोनों के म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है। तो यहाँ लिखा then the force acting on conductor will be perpendicular both and will be giving by Fleming's left hand rule, ठीक है ना, this one.
अगर मान लो ये magnetic field है, ये करंट है, तो उस conductor पे जो फोर्स लगेगा वो थंब बताएगा। तो ये देखो यहाँ से भी परपेंडिकुलर है, और अगर हम इधर से देखें तो ये भी परपेंडिकुलर है इस फिल, इस फिंगर के साथ में, ठीक है। तो ये आपका तीनों फिंगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर, थंब, इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर। तो ये मोटर का वर्किंग हो गया। यहाँ पर principle of working, motor क्या काम करता है और उसकी प्रिंसिपल क्या है वर्किंग की, दो बातें समझी। अभी मोटर के और भी कुछ कंपोनेंट है जिन्हें हम जान लेते हैं। ये हमारे पास मोटर का फिगर दिया हुआ है। ये दो परमानेंट magnet है जो north pole और एक southpole की तरह एक्ट करेंगे। यहाँ ये एक्सल है, कॉइल है, इंसुलेटेड कॉपर वायर की कॉइल है, ये एक्सल है। यहाँ ये दो स्प्लिट रिंग है और ये दो brushes है, और इनको कनेक्ट किया हुआ है बैटरी से, और ये की है, ठीक है। तो इन्हें करंट की सप्लाई मिलेगी। तो आइए देख लेते हैं इसमें जो अलग अलग पार्ट्स है। armature क्या होता है? आ, armature कॉइल कैरीज करंट, ये आपका armature हो गया जो करंट को कैरी करता है। Two long arms और armature experience, coil experience equal force in mutually opposite direction and under their influence the coil begin to rotate. देखो ये जब इसमें करंट फ्लो करता है, जब इस कॉइल में करंट जाता है, देखिए यहाँ करंट जाएगा और यहाँ करंट जाएगा, ये magnetic field यहाँ बना रहे हैं नॉर्थ और साउथ। तो भाई अभी हमने पीछे देखा था क्या होगा, फोर्स लगना चाहिए conductor पर, तो conductor पे नहीं, इस कॉइल पे फोर्स लगेगा, इस वाले एंड पर नीचे की तरफ मान लीजिए और इसे ऊपर की तरफ। ये फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल से भी हम देख सकते हैं, ये लेफ्ट हैंड है, ये magnetic field डायरेक्शन हो गया नॉर्थ से साउथ, करंट हो गया ऊपर। तो जी हाँ अंदर की तरफ, ये इसमें नीचे की तरफ लगेगा और इसमें जो है आ, ये आपका ऊपर, इसमें इस वाले साइड में, इस साइड में ऊपर की तरफ लगेगा, है ना, इस साइड में ऊपर की तरफ, इस साइड में नीचे की तरफ फोर्स लगेगा। तो इस तरह से ये कॉइल रोटेट करने लगेगा, इसे armature जो है रोटेट करने लगेगा। तो इसे हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल अप्लाई करके देख सकते हैं। बस हमें ये वाले फिंगर को नॉर्थ से साउथ रखना है क्योंकि magnetic field डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ होती है। ये वाला करंट डायरेक्शन में रखना है यानी ऊपर रखना है, तो मेरा अंगूठा बोर्ड की तरफ अंदर जा रहा है, यानी इस वाले डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा अंदर की तरफ और इसमें जो लगेगा बाहर की तरफ, इसलिए ये रोटेट होने लगेगा बच्चों, ठीक है। यहाँ पर मैं भी थोड़ा सा कैमरे के सामने मैं आ जाता हूँ तो ये फिगर नहीं दिखाई देगा आपको। अब देखो आगे क्या दिया हुआ है, brushes. ये brushes हैं, ये दो brushes हैं, ये करंट ड्रॉ करते हैं स्प्लिट रिंग से। और उसके आगे क्या दिया हुआ है, स्प्लिट, स्प्लिट रिंग जो है करंट की डायरेक्शन को चेंज करता है, जिससे कि ये जो कॉइल का जो रोटेशन है वो बना रहता है, ठीक है ना। Split ring reverses the direction of current in the coil to maintain the shaft torque, यानी एंगुलर मोमेंटम जो है इन द magnetic field. तो यहाँ मोमेंटम बना रहता है क्योंकि ये करंट की डायरेक्शन चेंज करता है बच्चों।
तो ये आपका, अ, ये armature, brushes और स्प्लिट रिंग मोटर के तीन इंपॉर्टेंट पार्ट थे जिन्हें आपने अच्छे से समझ लेना है। Now we have commercial motor के बारे में। Commercial motor क्या होता है बच्चों, जो मतलब हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, मो-, हम अपने फैन में या कहीं भी इस्तेमाल कर रहे हैं मोटर, तो वो commercial motor है। अब वो क्या यूज करता है कि उससे उसको अच्छा आउटपुट मिले, अच्छा रिजल्ट मिले, वहाँ ये बात हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। वो इलेक्ट्रोमैग्नेट जगह, अ, वो परमानेंट magnet की जगह इलेक्ट्रोमैग्नेट इस्तेमाल करता है, एक बात। दूसरी बात, उसमें बहुत ज़्यादा लार्ज नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं जिससे उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाए, है ना, magnetic field की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। और तीसरा, सॉफ्ट आयरन कोर, अ, का इस्तेमाल करता है जिसपे कॉइल को वाउंड करता है, जिससे उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, क्योंकि वो आयरन जो अगर सॉफ्ट आयरन है यानी प्योर आयरन है तो वह मैग्नेटिक अच्छा होगा, और मैग्नेटिक अच्छा होगा तो मोटर की पावर बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये दो तीन बातें इस्तेमाल करता है, हम करते हैं इस commercial motor में बच्चों। Now we have galvanometer. Galvanometer क्या होता है, पीछे मैंने एक्टिविटी में बताया था, ये एक ऐसा डिवाइस है जो सर्किट के अंदर स्मॉल करंट को भी डिटेक्ट करता है, ठीक है, इसीलिए इसको लगाया जाता है सर्किट के अंदर जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वाली एक्टिविटी हम करते हैं। तो armature क्या होता है, ये सॉफ्ट आयरन कोर जिस पर ये कॉइल को हम वाउंड करते हैं, प्लस कॉइल, नहीं आयरन कोर और कॉइल दोनों को अगर एक यूनिट में देखें तो उसको हम armature कहते हैं, और इससे उसकी मोटर की पावर एनहेंस होती है, पावर बढ़ती है, क्योंकि सॉफ्ट आयरन मैग्नेटिक सब्सटेंस है, प्लस उसमें कॉइल भी magnet बनाएगी तो उससे उसकी पावर बढ़ जाएगी बच्चों। तो यहाँ पर Galvanometer का भी है और armature का भी है। important questions में ये सारे टॉपिक्स आएंगे, इसलिए आप लिंक का इस्तेमाल करके, अ, दोबारा से इन्हें सुन सकते हैं और उसका आंसर दे सकते हैं जो important questions डिस्क्रिप्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं। Now we have questions बच्चों। Mention the region of current carrying solenoid where field lines are parallel straight lines. तो ये आपको मैंने बताया था, solenoid के अंदर, solenoid के अंदर होता है parallel lines, straight parallel lines होता है, स्ट्रॉन्ग magnetic field बनता है। तो लाइन ऑफ एक्सिस होगा और वो भी किसमें, solenoid के अंदर, ठीक है। तो ये आपको मैंने पीछे पिक्चर में देखा था, आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में जाके जहां पे solenoid लिखा हुआ है या उसका डायग्राम, उसमें आप जाके देख लीजिए। Which law gives the direction of induced current produced due to magnetic induction phenomena? तो मैग्नेटिक इंडक्शन से करंट की डायरेक्शन पता करने के लिए फ्लेमिंग का Right Hand Rule है, वो भी आप डिस्क्रिप्शन में जाके पूरा अच्छे से दोबारा से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। Solenoid क्या होता है और उसके ये सारे, ये शुरू में दो क्वेश्चन तो ठीक है, ओरल मैंने डिस्कस करना था वो कर लिए, बाकी क्वेश्चन नंबर थ्री जो है या फोर जो है ये सभी आपको डिस्क्रिप्शन में इनके लिंक मिल जाएंगे, आप वहां दोबारा से जाके सुन लीजिए। दोबारा से वीडियो का टाइम बढ़ाने से कोई फायदा नहीं है बच्चों।
Now we have in the next next slide, metallic conductor is suspended in a magnetic field और to the magnetic field of horseshoe magnet. ठीक है, मैं कोई मेटालिक conductor है हॉर्सशू magnet के अंदर, यानी आपकी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक की एक्टिविटी जो है उस तरह का ये क्वेश्चन है। वहां पर conductor gets displaced toward left when a current is pass through. ठीक है, करंट पास होता है तो conductor लेफ्ट की तरफ डिस्प्लेस होता है, यानी उस पर फोर्स लगता है लेफ्ट में। What will happen to the displacement of the conductor if, अब डिस्प्लेसमेंट में क्या फर्क पड़ेगा बच्चों, अगर करंट थ्रू इट, अगर करंट इंक्रीज करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट भी इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है ना। ये वाला फोर्स, करंट जो है इंक्रीज करते ही फोर्स बढ़ जाता है बच्चों। हॉर्सशू magnet को अगर रिप्लेस करते हैं एक स्ट्रॉन्गर हॉर्सशू magnet से, तब भी उसमें डिस्प्लेसमेंट ही बढ़ेगा क्योंकि उसका magnet की पावर बढ़ रही है। और करंट की डायरेक्शन को अगर बदल देते हैं तो क्या होगा, तो जो उसमें लगने वाला फोर्स है उसकी डायरेक्शन भी रिवर्स हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों ये हमारा रिवीजन कंप्लीट हुआ magnetic effect of electric current science chapter 13 class 10th का। और अब आपके लिए बेस्ट ऑफ लक, आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।